नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आपके लिए एक बार फिर से सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग लेकर के आया हूं, जिसके माध्यम से आप लोग सोना बनाना सीख सकते हैं तथा जान सकते हैं कि प्राचीन काल में सोना बनाने की विद्या कैसी थी। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग, जिसके माध्यम से आप लोग जितना चाहें उतना सोना बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को सुनकर हैरानी हो रही होगी कि सोना कैसे बनेगा और कौन सी सामग्री लगती है। मैं आपको सारी जानकारी दूंगा इस वीडियो में, तो आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके मन में अभी भी सवाल हैं और कईयों को मजाक लगता है, लेकिन दोस्तों मैं उनकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि प्राचीन काल में भारत में इतना सोना कहाँ कहाँ से आता था? तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि प्राचीन काल में भारत में सोना बनाने की विद्या थी, जो कि औषधियों के द्वारा बनाया जाता था तथा धातुओं को मिलाकर के बनाया जाता था। और दोस्तों इसको बहुत ही बढ़िया और अच्छे तरीके से किया जाता था, लेकिन इसके जानकार कम हो गए और धीरे-धीरे इस विद्या का लोप हो गया, जिसके कारण बहुत सारे लोग इस चीज को नहीं समझ पाते हैं और इन चीजों का मजाक समझते हैं और इनका उपहास उड़ाते हैं। लेकिन दोस्तों ये बात सत्य है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में फिर से एक विद्वान पंडित ने सोना बना करके दिखाया था। और दोस्तों इसके बहुत सारे लेख मिलते हैं, आप चाहें तो गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपको भी सोना बनाने का प्राचीन विद्या पता चले और आप लोग भी अगर सोना बनाने के लिए कोशिश करना चाहते हैं तो दोस्तों एक बार आप लोग प्रयास जरूर करिएगा, क्या पता आपकी किस्मत आपका साथ दे जाए और आप लोग इस क्रिया को आसानी से कर सकें। और दोस्तों अगर आपका भाग्य साथ दे गया, जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आप लोग निश्चित ही आप लोग सोना बनाना सीख सकते हैं मन के मुताबिक, चाहे तो 10 किलो, चाहे 50 किलो, चाहे फिर 1 क्विंटल, आराम से आप सोना बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये चीज इतनी आसान नहीं है, इसके लिए बहुत ही ज्यादा कठिन परिश्रम करने की आवश्यकता है, बहुत ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है, बहुत ज्यादा आयुर्वेद के बारे में और तथा इस सोना बनाने की विद्या के बारे में सही से अध्ययन करने की आवश्यकता है, तभी आप लोग सोना बनाना सीख सकते हैं। अर्थात आपको रसायन शास्त्र की अच्छे से जानकारी होनी चाहिए, तभी दोस्तों आप इन चीजों को आसानी से समझ सकते हैं और कर सकते हैं।
अगर दोस्तों आप लोग इन चीज़ों पर ध्यान देंगे और कड़ी मेहनत करेंगे तो दोस्तों आप निश्चित ही आप लोग सोना बना सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की दिव्य सोना बनाने की प्राचीन जानकारी लाते रहते हैं। और वीडियो को भी हमारी लाइक कर लीजिए। दोस्तों हमारा मकसद है आपको सही ज्ञान देना और दोस्तों आप लोग इस जानकारी का लाभ उठा सकते हैं, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से सोना बनाने के प्राचीन प्रयोग लाते रहते हैं तथा रहस्यमयी जानकारियां, तांत्रिक साधनाएं एवं तांत्रिक जड़ी बूटियों के बारे में जानकारी एवं अनेक प्रकार की आयुर्वेदिक जानकारियां लाते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं वो विधि कौन सी है, कौन सी सामग्री लगनी है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग सामग्री नोट कर लीजिए जो सामग्री लगनी है सोना बनाने में। जी हाँ दोस्तों, ये सामग्री इस प्रकार से है। सबसे पहले आपको आक के पौधे का बीज चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपने आक का पौधा जरूर सुना होगा जिसको मंदार भी कहते हैं। इसके तो आयुर्वेदिक फायदे भी बहुत हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको सोना बनाने का प्रयोग बता रहा हूं इन औषधियों के माध्यम से, इन तत्वों के माध्यम से। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आक का बीज चाहिए, यानी कि मंदार के पौधे का बीज चाहिए। और दोस्तों आपको गंधक चाहिए, हरिताल चाहिए और आपको नांग केसर चाहिए। और आपको इन चारों चीजों को इकट्ठा करना है, अर्थात इन चारों सामग्री को आपको एकत्रित करना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि मदार के बीज की गुद्दी, गंधक, हरिताल और नांग केसर चारों को एक साथ मर्दित करें और सूक्ष्म चूर्ण बना लें, यानी कि एकदम महीन चूर्ण बना लें। और महीन चूर्ण बनाने के बाद उस कांच की शीशी में रखकर बालुका यंत्र की सहायता से तेल निकाल लें। महादेव कहते हैं इस प्रकार निकाला गया तेल निश्चित रूप से ताम्रभेदी होता है, अर्थात तांबे को सोना बना देता है। दोस्तों बालुका यंत्र आपको चित्र में दिख रहा होगा। इस यंत्र को जो है आप इस प्रकार से प्रयोग कर सकते हैं। आपको जो है दोस्तों चित्र के अनुसार एक बर्तन में बीच में कांच की शीशी या पात्र रखकर बाकी स्थान में बालू भर दें और नीचे से अग्नि जला दें। अग्नि जलाने के कुछ घंटों बाद कांच की शीशी में तेल निकलना शुरू हो जाएगा। जब पूरा तेल निकल जाए तो उसे छानकर किसी दूसरे पात्र में रख लें। इस तेल को द्रवित शुद्ध ताम्र में अर्थात पिघले हुए शुद्ध तांबे में डालने से संपूर्ण संपूर्ण तांबा सोने में परिवर्तित हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। और दोस्तों ऐसी ही जानकारी पाने के लिए आप लोग हमसे जुड़े रहें, क्योंकि दोस्तों हम इसी प्रकार की दिव्य जानकारियां लाते रहते हैं ताकि आपके ज्ञान में वृद्धि करे। दोस्तों जो मैंने आपको ये सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग बताया है, ये दोस्तों वास्तव में मैंने आपको स्वर्ण तंत्रम नामक पुस्तक से बताया है, अपने तरफ से कुछ बनाकर नहीं बताया है। और बहुत सारे लोगों को ये चीज़ें मजाक लगती होंगी, क्योंकि दोस्तों जिसकी जितनी बुद्धि होती है वो उतना ही सोचता है, और कई लोग इस चीज़ को मजाक में समझते हैं। लेकिन दोस्तों यह एक शोध का विषय है, एक रिसर्च का विषय है, एक अध्ययन का विषय है। अगर दोस्तों अगर इस पर अच्छे से अध्ययन किया जाए, शोध किया जाए, तो दोस्तों आसानी के साथ जो है सोना बनाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों बिना मेहनत के कोई भी चीज़ हासिल नहीं होती है, इस चीज़ को हमें समझने की आवश्यकता है। और मैं ये भी कह देना चाहता हूँ, मैंने अपनी ये वीडियो आपको ज्ञान के उद्देश्य से बनाया है, ठीक है दोस्तों। अगर दोस्तों आप लोग प्रयास करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करते हैं तो भी बहुत अच्छी बात है। मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ, मेरा मकसद है आपको जानकारी देना। मैं आपको प्राचीन रहस्यमय जानकारी दे रहा हूँ जो कि आप लोगों को जानना बहुत जरूरी था। अब बाकी आप लोग विश्वास करो या ना करो ये आपके ऊपर है। जो मेरा काम था वो मैंने कर दिया और आपको बता दिया कि किस प्रकार से प्राचीन काल में विद्या थी और कौन-कौन सी सामग्री लगती थी। वैसे तो दोस्तों सोना बनाने के अनेकों प्रयोग हैं जो कि मैं समय-समय पर लाता रहूंगा, लेकिन बहुत सारे लोगों के मन में शंका होती है और दोस्तों बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सोना अगर बनता है तो आप लोग क्यों नहीं बना लेते, आप वीडियो क्यों बनाते हो। तो भैया देखो ऐसा है कि इसके लिए बहुत समय चाहिए होता है, इसके लिए धन चाहिए होता है, इसके लिए कड़ी मेहनत चाहिए होता है, तन मन धन दिल से इसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, तप करना पड़ता है, तभी दोस्तों ये चीजें सफल होती हैं। ये चीजें इतनी आसान नहीं है। दोस्तों आपने देखा होगा कि जो आपका अध्यापक होता है वो आपको आईएएस बना देता है, क्या वो कभी आईएएस बनता है? नहीं, बहुत कम केस में देखने को ऐसा मिलता है। दोस्तों इसी प्रकार एक अच्छे, जी हाँ दोस्तों, इसी प्रकार एक अच्छे मार्गदर्शक का काम होता है आपको सही जानकारी देना, ताकि आप लोग उस चीज को समझ सकें। और अगर आप लोग करते हैं तो भी ठीक है, अगर नहीं करते हैं तो, तो भी ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किसी भी ज्ञान को किस प्रकार से ग्रहण करते हो। और दोस्तों आप चाहे तो किसी के ऊपर रोप या प्रत्यारोप लगाते रहो, इससे कोई फायदा नहीं है। लेकिन दोस्तों फिर भी एक बार सोचिएगा जरूर, जो भी मैं जानकारी दे रहा हूं दोस्तों आपको प्राचीन पुस्तक से दे रहा हूं, जिसका नाम है स्वर्ण तंत्रम नामक पुस्तक, और उसी से ही मैं आपको ये चीजें बताता हूं, अपने तरफ से कुछ भी बना के नहीं बताता हूं, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों एक बार में कोई भी व्यक्ति सोना बनाने में सफल नहीं हो सकता है। जी हाँ, इसके लिए लगातार इसके लिए लगातार जो है प्रयास करने की आवश्यकता है।
इस चीज़ का दोस्तों विशेष ध्यान रखिए। मेरा मकसद था आपको सटीक और सही और दिव्य जानकारी देना, जो कि मैंने आपको जानकारी प्रदान कर दी है। अब दोस्तों आपके ऊपर है कि आप उस चीज़ को किस प्रकार से समझते हैं और आप किस प्रकार से इस प्रयोग को करते हैं, बाकी आपके ऊपर है। और लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत ही सावधानी रखने की आवश्यकता है और दोस्तों इसमें बहुत ही बारीकी से आपको समझने की आवश्यकता है। इसमें दोस्तों बहुत ही ध्यान रखा जाता है कि कहीं जो तापमान होता है वो ज़्यादा कम ना हो जाए, कहीं औषधियाँ या कोई तत्व कम ज़्यादा ना हो जाए। एकदम सही और सटीक मात्रा होनी चाहिए, तभी ये चीज़ें सफल हो पाती हैं। नहीं तो दोस्तों ऐसे तो करोड़ों लोग इसका प्रयोग करते हैं, उसमें से बहुत कम लोग ना के बराबर पास हो पाते हैं। तो आपको ये चीज़ सोचने की आवश्यकता है। बाकी आपकी इच्छा, आप किस प्रकार से इन चीज़ों को करते हैं। अगर आप सोना नहीं बना पाते हैं तो दोस्तों हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है हमारे चैनल की। हमारा मकसद है आपको जानकारी देना, क्योंकि दोस्तों समझाने के बावजूद भी अगर कोई नहीं समझता है तो उसे नहीं समझा जा नहीं समझा जा सकता।